next question is question 1 type 4 type 8 तो अब हम इसको करते हैं यहां पर हमारे पास same लीचे आ जाएगा ठीक है यहां पर हमारे पास 3 यह 3 है 3 2 6 and 7 7 by 3 फिर हम करते हैं जो denominator में numbers हैं हमारे पास यह ठीक है इनको multiply कर लेते हैं इसको मल्टिप्लाइग कर लेते हैं इस नमबर multiplying और जो ठीक है दोनों साइट्स पर हमें इस नमबर को मुल्टिप्लाइग कर लेते हैं तो यह आजाएगा 6x into x plus 2 इसको इससे cutting कर लेंगे तो यह आजाएगा 3x minus 3 यहां पर हम इसको ले लेते हैं इसको इसको अजाएगे तो इसको मुल्टिप्लाइग कर लेंगे यह चाटिंग हो जाएगे यहां पर यह यहां पर कट यह 3 3 से कट किया तो यह हमारे पास आजाएगा 7 2x से मुल्टिप्लाइग होगा तो यह आजाएगा 14x 14x अंदर मुल्टिप्लाइग होगा तो यह 14x2 एड माइनस 14x अंदर मुल्टिप्लाइग होगा तो यह तो यह तो यह तो यह तो यह तो इसको मुल्टिप्लाइग कर लेते हैं 6x को x plus 2 से multiply करेंगे तो हमारे पास आज़ेगा 6x square plus 12x इनको अंदर वाले सारे numbers को आपस में multiply करेंगे यह हमारे पास आज़ेगा 12x minus 3x square minus 12 plus 3x इसको 14 को इदर ले आए तो यह हो जाएगा minus 14x square और यह आज़ेगा हमारे पास plus 14x ठीक है साइंस चींज हो जाएगे अब यहाँ आते हैं तो यह आज़ेगा हमारे पास 6x square और यह आज़ेगा हमारे पास 12x यह अंदर वाले सारे साइंस चींज हो जाएगे यह हमारे पास आज़ेगा माइनस 12x यह आ जाएगा प्लस 3x क्यार यह आ जाएगा हमारे पास प्लस 12 and this one is minus x 14x क्यार प्लस 14x students यहाँ पर आप देखें same signs वाले जो हैं उनको same variables वाले जो number हैं हम उनको plus minus जो भी उनके सलसाइन है accordingly हम उनको कर लेते हैं तो यहाँ पर 6x स्क्यार है plus 3x स्क्यार है and minus 14x स्क्यार है यह दो नो प्लस होके 9 होगे and 14 के साथ यह minus होके यह हमारे पास आजाएगा minus 5x स्क्यार then यहाँ पर यह 14x है हमारे पास यहाँ पे हमारे पास यह 12x है 12x 12x से cancel हो गया यहाँ पे हमारे पास 14x रह गया और minus 3x रह गया 14x minus 3x आ जाएगा हमारे पास plus 11x ठीक है और constant number हमारे पास सर्फ 12 है 12 बच जाएगा equals to 0 ठीक है जब यहाँ से इसको हम इदर shift किया तो यहाँ पे यह 0 के equal आ जाएगा यहाँ अब इसका minus common ले लेते हैं minus common लेने से अंदर के वाले सारे science जो है वो change हो जाएगा ठीक है अब हाईए हमारे पास आ गया a equals to 5 b equals to minus 11 c equals to minus 12 x equals to minus b plus minus b square minus 4 a c over 2a okay जी values put करते हैं a b c की चीक है लेक भी सकते हैं putting values और a b and c तो students यहाँ पर हम कर लेते हैं इनको put x equals to minus minus 11 and plus minus minus 11 का square minus 4, 5 and minus 12 so students to 5 आ गया अब इनको आपसे multiply कर लेते हैं यह हमारे पास यह तो plus minus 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 plus हो जाएगा plus 11 plus minus यह आजाएगा 121 यह हमारे पास आजाएगा 240 ठीक है minus दोनों minus हैं तो यह plus हो जाएगा यह आजाएगा हमारे पास 10 यह हमारे पास आजाएगा 11 plus minus इन दोनों को add करेंगे तो यह हमारे पास 361 आजाता है 351 is again perfect square of 19, ठीक है, तो हम इसको 19 का perfect square है, तो इसे बाइन ले है, रूप से, ठीक है, X equals to 11 plus 19 over 10, and 11, 11 minus 19 over 10, X equals to, आ जाएगा, यहाँ के मारे पूस 30 by 10, और यहाँ पर, यहाँ पास यहाँ रहा है, minus 8 by 10, कटिंग कर लेते हैं, यह ठीक हो गया, और यह हमारे पास हो गया, 4 by 5 minus के साथ, तो हमारे देसलूशन चुछा है, 3 minus 4 by 5, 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 पास बादोशन चेज़गा है, 3 minus 5, अभरे पास बास है, यहाँ पास दो हमारे इसलूशन चुछा है,